विदिशा चीले की गंज बासोधा तहसिल में मुख्य मंत्री कमलनाद द्वारा चुनापूर्व किये गए अपने वचन पत्र श्री शशांक भारगव एवं कॉंग्रेस के कार्य कर्ताओं की उपस्तिती में दिग्विजे सीह द्वारा सभा को संबोधित किया गया एवं पूर्व विधायक निशंक जेन के यहाँ पत्रकार वारता में पूछे गए सवालों का दिगविजे सिह द्वारा अपने ही अंदाज में जवाब दिया गया विदीशा से आसिस सहलेक रिपोर्ट मुख्य मंत्री शी कमलना जी का जिनोंने की पंडित देविन भारगव जी की गवशाला को और विस्तार करने के लिए चार एक्टर रुप जमीन यहाँ पासोदा में दी है बहुत तहे दिल से ने कमलना जी का बहुत आभारी है गव माता की सेवा हमारे लिए एक धर्म की परिपार्टी से चलते हुए हम लोगों ने सनातन धर्म के लोगों ने गव माता को अपनी मासरूप माना है और हमारा ये फर्ज बन जाता है कि हम गव सेवा के रूप में योगदान दें मद्र प्रदेश पहला प्रांथ था जब 1994 में गव सेवा योग का गठन किया गया था और हजारों गव शालाएं हमने प्रार्म की और मुझे इस बात का दुख है कि सरकार बदलने के बाद वो सारे लोग जो की गव सेवा के नाम से नाजनीत करते रहे गव माता के रूप में नाजनीती करते रहे उन्होंने गव सेवा आयोगी समाब कर दिया जो जिस प्रकार से गव सेवा होनी चाहिए नहीं हो पाई आज आवारा पशों का जो के हाल है वाकई में हमें दर्द होता है सणकों पर बैठी है गव माता है कोई देखने वाला नहीं इंदोर भोपाल रोड पर हर दिन तीन से चार गव मताए मर जाती है लेकिन कमला जी ने एक संकल्प लिया है और कमला जी कैसे रिखती है जो संकल्प ले ले जो ठान ले चाहिए कोई ताकत हो अब ये जवाबतारी CBI की है करें उसके लिए विजादत मांगें और अगर एफायर दर्ज नहीं करते तो सुप्रींग कोट को लिकित में बताना पड़ेगा क्यों ने इस लिए ज़श्मेंट क्यों है लेकिन CBI की जवाबतारी है को एफायर दर्ज करें और एफायर दर्ज होना चाहिए तो क्या कॉंग्रेस इसको लेकर भी अन्गोलन करेगी बीजेपी के खिलाफ हमां दोरों तो निलंता चलता है जी अधायर अधिया मामने को लेकित करने का अधिकार हर विक्ति को है वैसे मेरा मत और कॉंग्रेस का मत यही है कि इस अधालत का फैसला स्विकार करने हुए इस विवादास पर विशेप को यही पटाक्शिप करना चाहिए कास्मीर हाथ से निकल रहा है यह आपका बयान आया था अधिकार से इस बात को कहता रहा कि अटल ब्यारी बाजबाई जी ने कहा था कश्मीर का हल है तीन शब्दों में जमूरियत दिमॉक्रेसी करें दूसरा कश्मीरियत बतलब कश्मीर के लोगों की भावना को अख्याल रखे और इंसानियत यह तीनों कि तीनों शब्दों का उलंगन किया है अमिट शान कि कश्मीर की हालत विगड़ते जा रहे हैं इनके हाल के सबन नहीं पा रही है और कश्मीर के राज को यूनियो लेकिन कल कांग्रेश की केंद्री अनुसासर सर्विती ने उनको दोसी बाना है तो आपका क्या कहना है सरकार ऐसा है जन्मत का निने होना चाहिए पहली बात तो यह कि अमिर शाह जी ने बहुत बड़ा धोका दिया है शिवसेना को वादा करके कि धाई-धाई साल का 50-50 होगा वो ना करती हुए उन्होंने पांच साल के लिए देविद्फर्टमेश को मुक्यमंती बनाने का दबाव डाला यह घोर विश्वास घात है अभे अगरेश कि विचार्धारा से शिवसेना की विचारदारा मिल का फाईगी और उसने कॉंण मिनिमिन प्रोग्राम में सरकार जो बनेगी उसमें उन सारी विचारधाराओं के जो कॉटेदिक्षिन नमदा माई की हमारे बीच में आज श्री गोपाल क्रिष्ण गोशारा के बुवी पिजन के उसरफर मद्बदेश के पूर मुख्यमंतरी और राजसाबा के सांसर प्रमादरी राजसाब देवे सिंग जी आदानी आंके प्रवारी मंतरी बाई हर्शियादो जी आदानी बंडी जी देवेन बारगो जी हमारे विदायक रिषांग बारगो जी देवेन पतेल जी ओर यहां के हमारे विदायक पाई चांग जैन साहब आदर्नी पतानbon जी यहां के जलात तक सैलें रप गुशी जी आदर्नी वीर सिंह रओ definite झीजी पानबाई और मेहताब सिंग जी और तमाम सभी अधानी कटा देजी यहांके सभी पंच सरफंच सभी जेतागंड और भाईयों बैनों और जुवासाजियों मैं बहुत बताई देना चाहता हूं अधानी देविन पंडित देविन भारगोजी को कि ये गोशाला का निर्मान का भूमिपजण उन्होंने राजसाब दिविसिंग्जी से करवाया है और बताना चाहता हूं कि मदबरदेश के मुख्यमंत्री आधानी कमलनाजी ने अध्यक्ष के रूपे और आधानी राया साब दिविसिंग्जी ने वचन पत्र में इस बात को डाला था कि मदबरदेश में कॉंग्रेस की सरकार बनेगी तो यहां गोशालाएं बनाई जाएंगी और उसी की कड़ी में आज ये गोशाला निर्मान का यहां पर भूमिपजण हुआ है मदबरदेश में तीन हयार गोशालाएं जगए जगए बनेगी मैं हुशंगाबाद जिरे का प्रबारी हुँ आठ दस गोशालाएं वह बनके तयार है और हम यह बानते हैं कि तीन माताओं को बानते हैं एक भारत माता हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल